हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम हल करने जा रहे हैं कक्षा दस गणित, जो कि प्रश्नावली एक दशमलव एक है। प्रश्नावली एक दशमलव एक का क्वेश्चन नंबर चार को हम हल करने जा रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर चार क्या है? यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग किसी पूर्णांक यम के लिए थ्री यम या थ्री यम प्लस वन के रूप का होता है। यह हमें क्या करना है, दर्शाना है। किसकी सहायता से? यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका की सहायता से यह हमें दर्शाना है कि किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग किसी पूर्णांक यम के लिए थ्री यम या थ्री यम प्लस वन के रूप का होता है। तो आइए इस क्वेश्चन को हल करते हैं। तो स्टूडेंट, इस क्वेश्चन को हम यहाँ पे हल करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको मानना है कि माना कोई धनात्मक पूर्णांक संख्या, कोई धनात्मक पूर्णांक संख्या ए है, ए है, इस प्रकार से मान लेना है कि कोई धनात्मक पूर्णांक संख्या क्या है, ए है। तो उसके बाद स्टूडेंट आपको क्या करना है, आपको पता होगा कि जो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का सूत्र होता है वह क्या होता है। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का सूत्र होता है स्टूडेंट, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल और प्लस का शेषफल होता है। यह आपका यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का फार्मूला होता है, प्लस का शेषफल, जिसे हम a बराबर बी क्यू प्लस आर इस रूप का हम लिखते हैं। तो स्टूडेंट यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या दिया गया, थ्री एम या थ्री एम प्लस वन। यदि हम इन दोनों से तुलना करें ए बराबर बी क्यू प्लस आर से, या तो थ्री एम, इसको हम लिख सकते हैं थ्री एम प्लस जीरो या फिर थ्री एम प्लस वन लिख सकते हैं इस प्रकार से। तो यहाँ पे यदि हम इसको लिखना चाहें तो ए बराबर थ्री एम प्लस का वन, यदि हम इन दोनों समीकरण का तुलना करें, इस वाले समीकरण और इस वाले समीकरण का, दोनों का जब तुलना करें तो b के स्थान पे यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या है, b के स्थान पे तीन है। तो यानी कि यहाँ पे हमें b का मान कितना मिल गया, यहाँ से हमें b बराबर तीन मिल गया, यह हमें b का मान मिल गया। तो स्टूडेंट यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमारा क्या होगा, यहाँ पे r जो है यह हमारा क्या होगा, शेषफल होगा। तो यदि हम इस b का मान इस वाले समीकरण में रखें, इस ऊपर वाले समीकरण में, यानी कि यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका के फार्मूले में रखें तो क्या हो जाएगा, तो a बराबर b का मान तीन है तो हम तीन रखेंगे, तीन क्यू प्लस का r हो जाएगा। तो स्टूडेंट मैं आपको यहाँ पे बता दूं, यह आपका क्या है, भाजक है और यह आपका क्या है, शेषफल। तो जो स्टूडेंट शेषफल होगा वह भाजक से हमेशा क्या होगा, छोटा होगा, यानी कि जो r होगा वह तीन से क्या होगा, छोटा होगा। तो r जो होगा हमेशा तीन से छोटा होगा, क्योंकि r यहाँ पे शेषफल है और तीन यह क्या है, आपका भाजक है। तो r के जो संभावित मान होंगे स्टूडेंट, तो हम यहाँ पे लिखेंगे r के संभावित मान, आर के संभावित मान, तो जो स्टूडेंट आर के संभावित मान होंगे वह क्या होंगे, तीन से छोटे होंगे। तो तीन से छोटा क्या होगा, दो होगा, एक होगा और क्या होगा, जीरो होगा, इस प्रकार से। तो स्टूडेंट अब हम क्या करेंगे, इस वाले समीकरण में हम आर का अलग अलग वैल्यू रखेंगे, पहले जीरो रखेंगे, फिर वन रखेंगे, फिर टू रखेंगे, इस प्रकार से हम रखते जाएंगे। तो यहाँ पे जब हम पहला केस देखेंगे, पहला केस जब आर बराबर हम इस समीकरण में जीरो रखेंगे तो आर बराबर जीरो रखेंगे यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, तो ए बराबर थ्री क्यू प्लस का यहाँ पे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा इस प्रकार से। तो अब हम क्या करेंगे, इसका वर्ग करेंगे। तो दोनों पक्षों का जब हम वर्ग करेंगे तो ए स्क्वायर हो जाएगा, इधर इधर वर्ग करेंगे, यहाँ पे जीरो है तो जीरो का कोई मतलब नहीं है, तो इधर वर्ग करेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री क्यू का वर्ग हो जाएगा इस प्रकार से। फिर इसे हम आगे सॉल्व करेंगे तो ए स्क्वायर बराबर यहाँ पे थ्री क्यू का पूरे का वर्ग है तो थ्री का वर्ग करेंगे कितना हो जाएगा, नौ, और क्यू का करेंगे तो क्यू स्क्वायर हो जाएगा। तो हम स्टूडेंट इसको इस भी प्रकार से लिख सकते हैं, ए स्क्वायर बराबर यहाँ पे नौ है तो नौ को हम तीन गुणे तीन क्यू स्क्वायर इस रूप का भी लिख सकते हैं, क्योंकि यदि तीन का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो नौ क्यू स्क्वायर इतना ही आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जो हमारा थ्री क्यू स्क्वायर है यह मान लेंगे जहाँ जहाँ यम बराबर थ्री क्यू स्क्वायर, यह एक हमारा क्या है, पूर्णांक है। तो हम थ्री क्यू स्क्वायर के स्थान पर क्या रखेंगे, यम रखेंगे। तो यहाँ से रखेंगे तो ए स्क्वायर बराबर थ्री यम आ जाएगा यहाँ पर। यह हमारा क्या था, यह हमारा पहला केस था जब हम आर बराबर जीरो रखे थे तब। आइए अब हम दूसरा केस देखते हैं जब हम आर बराबर वन रखेंगे। तो यहाँ पे हम रखेंगे आर बराबर वन, तो यहाँ से हमारा दूसरा केस स्टार्ट होता है जब आर बराबर वन। जब हम आर बराबर वन इस वाले समीकरण में रखेंगे तब क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ए बराबर थ्री क्यू प्लस आर के स्थान पे हमें कितना रखना है, एक रखना है, तो आर के स्थान पे हमने एक रखा। अब हम क्या करेंगे, दोनों पक्षों का स्क्वायर करेंगे। जब हम दोनों पक्षों का स्क्वायर कर देंगे तो ए स्क्वायर इधर क्या हो जाएगा, थ्री क्यू प्लस का वन का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ से इसको हम आगे सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर बराबर इधर हम फार्मूला लगा देंगे ए प्लस बी के होल स्क्वायर का। तो हम जानते हैं फार्मूला हमारा क्या होता है, ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला होता है ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर प्लस का टू ए बी। यह हमारा फार्मूला होता है। इसी फार्मूले से हम क्या करेंगे, इसको तोड़ देंगे। ए स्क्वायर, ए के स्थान पे हमारा कितना है थ्री क्यू, तो थ्री क्यू का स्क्वायर कर देंगे प्लस बी स्क्वायर, बी के स्थान पे कितना है वन, तो वन का स्क्वायर प्लस टू ए के स्थान पे कितना है थ्री क्यू और प्लस बी के स्थान पे कितना है वन है, तो वन यहाँ पे रख देंगे। तो इसे आगे हम सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो ए स्क्वायर बराबर हो जाएगा, यहाँ पे थ्री क्यू स्क्वायर है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा नाइन क्यू स्क्वायर हो जाएगा, प्लस वन है तो वन ही होगा, फिर प्लस यहाँ पे क्या है तीन दूना के छः क्यू, तो यहाँ से क्या हो जाएगा छः क्यू हो जाएगा यहाँ से। तो यहाँ से यदि हम इसको लिखना चाहें तो ए स्क्वायर बराबर नौ क्यू स्क्वायर प्लस का सिक्स क्यू प्लस का वन, इस प्रकार से हम इसको लिख सकते हैं। तो स्टूडेंट इन दोनों में आप देख सकते हैं तीन कॉमन है, तो हम क्या करेंगे दोनों में से तीन कॉमन ले लेंगे। तो ए स्क्वायर बराबर इसको आप लिख सकते हैं तीन गुणे तीन क्यू स्क्वायर, इस प्रकार से लिख सकते हैं। और छः को आप लिख सकते हैं तीन गुणे दो क्यू और प्लस वन है तो प्लस वन। तो यहाँ पे देखें तीन का गुणा दो में करेंगे तो छः क्यू आ जाएगा और यहाँ पे तीन का गुणा तीन में करेंगे तो नौ आ जाएगा। तो यहाँ से ए स्क्वायर बराबर हम इन दोनों में से तीन कॉमन ले लेते हैं। जब हम तीन कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री क्यू स्क्वायर और यहाँ पे हमारा क्या मिलेगा हमें प्लस का दो क्यू मिलेगा और यहाँ पे प्लस का वन हो जाएगा। तो जहाँ पे यह जो three Q square plus two Q है यह हमारा क्या है, यह हमारा क्या है एक पूर्णांक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे जहाँ, जहाँ यम बराबर थ्री क्यू स्क्वायर प्लस का टू क्यू, यह हमारा क्या है एक पूर्णांक है। तो हम इसके स्थान पे क्या करेंगे यम रख देंगे। तो ए स्क्वायर बराबर थ्री यम प्लस वन आ गया। यहाँ पर दूसरी केस में हमारा कितना आ गया ए स्क्वायर, यहाँ पर दूसरी केस में हमारा क्या आ गया ए स्क्वायर बराबर थ्री एम प्लस का वन आ गया। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पहली केस में कितना आया था, पहली केस में आया था ए स्क्वायर बराबर थ्री एम आया था। तो आइए अब हम तीसरा केस देखते हैं। तीसरा केस हमारा क्या है, तीसरे केस में स्टूडेंट हम क्या करेंगे कि आर का मान क्या करेंगे दो लेंगे। आर का मान हमने जीरो भी ले लिया वन भी ले लिया। अब हम क्या करेंगे आर का मान दो लेंगे। तो आर का मान दो लेकर के सॉल्व करेंगे और देखते हैं क्या आता है। तो यहाँ से हम जब तीसरा केस लेंगे, तीसरे केस में क्या है स्टूडेंट, जब आर बराबर दो है, जब आर बराबर हम दो लेंगे तब क्या हो जाएगा, आर का मान हम क्या करेंगे इस वाले समीकरण में रखेंगे, यानी कि ए बराबर थ्री क्यू प्लस का आर के स्थान पर क्या रखेंगे दो रख देंगे इस प्रकार से, तो दो रख दिया। अब हम क्या करेंगे दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे। तो दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो क्या हो जाएगा ए स्क्वायर बराबर थ्री क्यू प्लस टू का वर्ग कर देंगे इस प्रकार से। तो यहाँ पे हमारा यह फार्मूला बन गया ए प्लस बी के होल स्क्वायर का। तो हमने यहाँ पर आपको फार्मूला बताया है कि ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला क्या होता है, A square plus B square plus two A B होता है। तो हम क्या करेंगे उसी फार्मूले की सहायता से इसको तोड़ देंगे। तो यहाँ पे ए स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे ए स्क्वायर तो ए के स्थान पे क्या है थ्री क्यू, बी के स्थान पे क्या है दो है, तो यहाँ पे तीन क्यू का स्क्वायर हो जाएगा प्लस बी का स्क्वायर, बी के स्थान पे कितना है दो, तो दो का स्क्वायर कर देंगे प्लस दो ए, ए का मान कितना है थ्री क्यू प्लस दो ए बी, तो ए का मान कितना है थ्री क्यू और बी का मान कितना है दो, तो गुणे दो हो जाएगा यहाँ पे। जब हम इसको तोड़ेंगे तो इसको हम लिख सकते हैं तीन क्यू का होल स्क्वायर है तो तीन त्रिक का नौ और क्यू का होल स्क्वायर है तो क्यू का होल स्क्वायर आ जाएगा प्लस दो दुना के चार और प्लस यहाँ पे तीन दुना के छः, छः दुना के बारह क्यू, तो बारह क्यू इस प्रकार से हम लिख सकते हैं। तो इसको हम लिखना चाहें तो इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, नौ क्यू स्क्वायर, बारह क्यू को पहले लिख लेंगे तो बारह क्यू और यहाँ पे प्लस का कितना है चार है तो चार। तो स्टूडेंट हम क्या करें, हम इसको इस रूप में लिख सकते हैं, यहाँ पे three into three Q square plus three into four Q और यहाँ पे प्लस का फोर है तो फोर। तो हम क्या करेंगे स्टूडेंट, इन दोनों में से तीन कामन ले लेंगे, तीन यहाँ से भी कामन लेंगे, तीन यहाँ से भी कामन लेंगे। जब हम तीन कामन लेंगे तो यहाँ पे क्या मिलेगा हमें, थ्री क्यू स्क्वायर और यहाँ पे प्लस का फोर क्यू मिल जाएगा और यहाँ पे क्या है प्लस का फोर है। तो इस प्रकार से, तो इस प्रकार से हमने क्या किया, इन दोनों में से तीन तीन हमने कॉमन ले लिया। जब हम तीन इसमें से कॉमन ले लिए तो इस चार को हम क्या लिख सकते हैं, तीन प्लस वन लिख सकते हैं। तो यहाँ पे तीन into three Q square plus का फोर क्यू, यह जो चार है इस चार को हम लिख सकते हैं तीन प्लस वन, तो प्लस का तीन और प्लस का वन इस प्रकार से लिख सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पर भी आपका तीन है और इसमें भी तीन है। तो हम क्या करेंगे, दोनों में से तीन कॉमन ले लेंगे। जब हम दोनों में से तीन कॉमन लेंगे, तीन कॉमन लेंगे तो यहाँ पे क्या मिलेगा हमें, थ्री क्यू स्क्वायर प्लस का फोर क्यू, और जब हम तीन यहाँ से कॉमन ले लेंगे तो यहाँ से हमें प्लस का वन मिल जाएगा और यहाँ पे क्या है प्लस का वन है इस प्रकार से। तो यहाँ पे स्टूडेंट यम के स्थान पे हमारा कितना आ गया, three Q square plus four Q plus one. तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे कि यम बराबर three Q square plus four Q plus one आ गया हमारा। तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसके स्थान पे हम यम रख देंगे, बराबर थ्री यम प्लस का वन आ गया यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं यानी ए स्क्वायर बराबर थ्री एम प्लस का वन आ गया, यानी यह तीसरा केस में भी हमारा कितना आ गया, ए स्क्वायर बराबर थ्री एम प्लस का वन आ गया। तो आप देख सकते हैं कि तीसरे केस में भी हमारा इतना आ गया। तो स्टूडेंट यहाँ से आप इस क्वेश्चन में देखें तो इस क्वेश्चन में आपको क्या बोला गया है, इस क्वेश्चन में आपको बोला गया है यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग, आपको क्या दर्शाना है, किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग किसी पूर्णांक यम के लिए थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के रूप का होता है। तो यहाँ पे स्टूडेंट सबसे पहले यहाँ पे हमने माना हुआ है, माना कोई धनात्मक पूर्णांक संख्या ए है, यानी कि ए का जो स्क्वायर है उस धनात्मक पूर्णांक संख्या का वर्ग करने पर यम के लिए थ्री एम या फिर थ्री एम प्लस वन के रूप का आना चाहिए। तो यहाँ पे स्टूडेंट आप देख सकते हैं पहला केस आपका कितना है, थ्री एम के रूप का आया हुआ है। उसके बाद यदि आप यहाँ पे दूसरा केस देखें, जब हमने आर बराबर वन माना हुआ है तो इस दूसरे केस में ए स्क्वायर यानी धनात्मक पूर्णांक संख्या का वर्ग करने पे कितना आया हुआ है, थ्री एम प्लस का वन आया हुआ है और इसी रूप का होना चाहिए। यहाँ पे क्वेश्चन में भी आपको बोला गया थ्री एम प्लस वन या फिर थ्री एम के रूप का होना चाहिए। तो दूसरा केस में भी हमारा आ गया थ्री एम प्लस वन के रूप का, और जो तीसरा केस हमने हल किया है इस तीसरे केस में भी हमारा कितना आ गया है, थ्री एम प्लस वन के रूप का आ गया है। तो इस प्रकार से स्टूडेंट आपको क्या करना है, क्वेश्चन को हल करना है और प्रूफ करना है। सो स्टूडेंट वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो को नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहें।